नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है सैमसंग गैलेक्सी M31 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपके मोबाइल में टॉकबैक आपका गलती से ऑन हो गया है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ, अगर आपका स्क्रीन लॉक है तो उसको अनलॉक कैसे करना है सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देती हूँ। आपको टू फिंगर ऐसे करनी है और दोनों को एक साथ स्क्रीन पे रखना है, ऐसे और ऐसे कर लेंगे तो ये आपका अनलॉक हो जाएगा। अगर आपका पिन वाला पैटर्न आपने लगा रखा है तो उसको आपको डबल टैप ऐसे ऐसे करना है। डबल टैप करके एक बार दबाएंगे वन को, डबल टैप करके वन टू को दबाएंगे, डबल टैप करके थ्री को दबाएंगे। यानी कि अगर आपने कोई सा भी पासवर्ड लगा रखा है तो उस पर आपको डबल टैप करके खोलना है, मतलब एक बार आप टैप करके नहीं खोलेंगे, दो दो बार टैप करके खोलना है उसको, ठीक है। वन फिंगर से यूज़ करेंगे तो आपका यूज़ नहीं हो रहा है, कोई भी एप्लीकेशन आपका वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि आपका टच स्क्रीन बिल्कुल काम करना बंद कर चुका है यहाँ पे। तो इसको कैसे फिक्स करना है तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको टू फिंगर से ऐसे स्वाइप करना है और ऐसे स्वाइप डाउन करना है, स्वाइप अप करना है, जो आपको करना है तो वो आप कर लेंगे। और सेटिंग पे चले जाएंगे, सेटिंग पे एक बार क्लिक करना है और दो बार आपको टैप करना है और इसके बाद आपका यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल जाएगा। अब आपको टू फिंगर से इसको स्क्रॉल करना है और इसके बाद एक्सेसिबिलिटी पे आपको क्लिक करना है और दो बार टैप करेंगे और इसके बाद आपको स्क्रीन रीडर पे क्लिक करना है, दो बार आपको टैप करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं voice assistant आपका ऑन है, इस पे आपको क्लिक करना है और इसको दोबारा से आपको दो बार टैप करना है और टर्न ऑफ पे क्लिक करना है, दो बार टैप करना है, तो ये यहाँ से बंद हो जाएगा। तो अब आप अपने मोबाइल को वन फिंगर से यूज़ कर सकते हैं नॉर्मल तरीके से, जैसा आपका फ़ोन था वैसे ही हो चुका है। तो इस टाइप से आप टॉक बैक ऑफ कर सकते हैं अपने मोबाइल में। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।